गुड मॉर्निंग हमारे Class-11,12 के प्यारे बच्चों। आज हम लोग चलेंगे जो आपका वोकैब वाला सेक्शन चल रहा है और वोकैब वाले सेक्शन में जो आपका 300 Idioms and Phrases की महत्वपूर्ण श्रृंखला चल रही, आज हम लोग इसका Part-5 देखेंगे, मीन्स पांचवां पार्ट करेंगे। तो प्यारे बच्चों इसका 4 पार्ट हो चुका है जिसमें हमने 200 Idioms and Phrases करा चुके हैं। तो आज की क्लास में 200 से 250 के मध्य Idioms and Phrases आज की क्लास में हम लोग करने वाले हैं। और ये आपकी ग्रामर की क्लास नंबर 76 है। अभी तक आपकी 75 क्लास ग्रामर की हो चुकी है, जिसमें हमने अभी तक आपका नरेशन कंप्लीट कर चुके हैं, सिंथेसिस कंप्लीट कर चुके हैं, ट्रांसफॉर्मेशन कंप्लीट कर चुके हैं, सिंटैक्स कंप्लीट कर चुके हैं, वोकैब वाले सेक्शन में से आपका सिनोनिम्स करा चुके हैं, Antonyms करा चुके हैं, homophones करा चुके हैं, onewordsubstitution करा चुके हैं और ये आपका पांचवां और अंतिम टॉपिक चल रहा है Idioms and Phrases चल रहा है। तो यदि इसमें से आपका कुछ भी छूटा हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए। प्लेलिस्ट में जाएंगे तो यदि आप Class-12 में होंगे तो आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी होगी, UP board Class-12 English grammar new syllabus करके आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी होगी। उसमें अब तक जितनी क्लासें चली हुई हैं सारी क्लासें एक शेड्यूल वाइज लगी हुई हैं, तो जहां से भी आपका छोटा है आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। इसी तरह से यदि आप Class-11 में होंगे तो भी ग्रामर की आपकी अलग से 11th की प्लेलिस्ट बनी है। आप 11th की ग्रामर की प्लेलिस्ट में जाकर के जहां से भी आपका छोटा है आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चे जल्दी से हम लोग आज की क्लास से कनेक्ट होते हैं और आज की क्लास से कनेक्ट होने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे। जिम्मेदारी आपकी है Class-11,12 के हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर और करेंगे। प्यारे बच्चे ये आपकी जिम्मेदारी है। तो जल्दी से 201 पे चलते हैं। हम लोग 200 तक कर चुके थे, हमने लास्ट क्लास में पिक होल्स इन तक किए हुए थे 200 तक, और इस क्लास में आपका 201 पार्ट एंड पार्सल से चलते हैं। तो प्यारे बच्चे इससे शुरू करते हैं, 201 से शुरू करते हैं। आप लोग एकदम ध्यान से शांति से बैठ जाइए और एक बार आप लोग केवल पढ़ लेंगे, इसे देख लेंगे तो आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो प्यारे बच्चे part and parcel, part and parcel means होता है आवश्यक अंग, मींस एन एसेंशियल पार्ट। अब बात समझना कैसे आवश्यक अंग इसका अर्थ निकला। पार्ट मींस भी होता है भाग और पार्सल मींस भी होता है भाग या खंड। ठीक है, एक पार्सल करना वो अलग होता है और एक पार्सल मीन्स होता है भाग या खंड। तो अब दो दो भाग हो गया, मीन्स जाहिर सी बात है यह आवश्यक अंग हो गया, तभी तो दो दो भाग की बात किया गया है। पार्ट एंड पार्सल तभी दो भाग की बात किया गया ना। पार्ट मीन्स भी क्योंकि भाग हो गया, पार्सल मीन्स भी आपका खंड या भाग हो गया, तो दो भाग की बात मीन्स आवश्यक अंग हो गया, एसेंशियल, अ, पार्ट बन गया। तो एन एसेंशियल पार्ट मीन्स आवश्यक अंग को पार्ट एंड पार्सल बोलते हैं। Example, Kashmir is a part and parcel of India. Kashmir Bharat के लिए क्या है, एक आवश्यक अंग है। तो कश्मीर भारत का एक आवश्यक अंग है, तो उसे बोल देंगे पार्ट एंड पार्सल बोल देंगे। तो प्यारे बच्चे ये आपका आज की क्लास का पहला हो गया। दूसरा शुरू करते हैं। दूसरा आपका है पॉइजन वंस ईयर्स, तो poison, poison one's ears means होता है कान भरना। पॉइजन वंस ईयर मीन्स होता है कान भरना। To say things against someone secretly means किसी के विपरीत जो है कुछ जो है छिप करके कोई बात कहना आपका पॉइजन्स वंस ईयर होता है। अब जैसा जो है सपोज दैट हो गया कि कोई जो है कोई स्त्री है और दूसरी स्त्री का वह अपने उसके हस्बैंड के लिए कान भर दी हुई है, उसके पति के लिए कान भर दी हुई है, तो कान भरना मतलब वो उसके पति के बारे में गलत गलत बात बता दी है कि तुम्हारा पति हुआ जाता है, ऐसा काम करता है, कुछ नहीं करता है, जाके दारू पीता है, ये जो है जा करके जो निगेटिव चीजें उसके बारे में बता दी हुई है, तो भैया वही हो गया आपका कान भरना हो गया। Means to say something against someone secretly. और कान भरने में इस चीज ध्यान देना कि हमेशा निगेटिव चीजें बताई जाती हैं, कभी पॉजिटिव चीजें नहीं बताई जाती हैं, हमेशा निगेटिव चीजें बताई जाएंगी आपके बारे में। यदि आपका कोई कान, आपके लिए कोई कान भर रहा है तो समझ जाना। तो प्यारे बच्चे जैसे एग्जांपल यहाँ लिखे हुए हैं, he poison the ears of the class teacher, वह क्लास टीचर का कान भर दिया, अगेंस्ट मी मीन्स मेरे खिलाफ, मेरे खिलाफ उसने क्लास टीचर के कान भर दिए। तो प्यारे बच्चे कान भरने मीन्स क्या हो जाएगा, कुछ बुरी चीजें कह देना, कुछ बुरी चीजें किसी से छिप करके कहना आपका होता है पॉइजन वंस ईयर। इसका कॉन्सेप्ट समझना, पॉइजन मीन्स जहर, वंस ईयर मीन्स एक व्यक्ति के कान में जहर डाल देना, जहर डाल देना मीन्स क्या हो जाएगा आपका, बुरी बातें बता देना, तो वही तो होता है कान भरना होता है। तो प्यारे बच्चे ये आपका कॉन्सेप्ट से भी आपने समझ गया, पॉइजन वंस ईयर मीन्स कान भरना हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नंबर तीन पे चलते हैं। नंबर तीन आपका है put the cart before the horse. Put the cart before the horse means सही क्रम का उल्टा करना। अब भैया इसका कॉन्सेप्ट निकालो, क्या हो जाएगा, put the cart, cart means होता है गाड़ी, बिफोर the horse means घोड़े के सामने रख देना, गाड़ी को घोड़े के सामने रख देना। तो बताओ आपने उल्टा काम कर दिया ना, उल्टा काम किया ना, जबकि गाड़ी को पीछे रहना, घोड़े के पीछे रहना चाहिए था, लेकिन आपने क्या कर दिया, घोड़े के आगे जाकर के खड़ी कर दी गाड़ी को। अब कैसे घोड़ा खींच पाएगा, तो आपने सही क्रम का उल्टा क्रम कर दिया ना, तो आपका यही हो जाता है put the cart before the horse हो जाएगा, means to reverse the right order हो जाएगा। जैसे to study at night means रात्रि में पढ़ना, एंड वॉन्डर इन डे और दिन में भटकते रहना, is to put the cart before the horse, यह जो है सही क्रम के उल्टा क्रम करने के समान ही है। तो ये हो जाता है आपका put the cart before the horse का एग्जाम्पल हो गया। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चे, आगे नंबर फोर है आज की क्लास का चौथा है pay lip service. Pay lip service means होता है to show insincere respect. To show means दिखाना, इनसिंसियर रिस्पेक्ट मींस दिखावटी आदर, दिखावटी सम्मान दिखाना। तो भैया पे लिप सर्विस, अब लिप सर्विस ही मत, मत समझ लेना कि लिप मतलब होठ होता है, सर्विस मीन्स सेवा देना। अब होठ की सेवा देना मतलब किस करना, चुम्मा चाटी करना, इक्वल मत समझ लेना भैया। तो ऐसा हमें समझना है कि लिप सर्विस करना है मतलब केवल बोलना ही है, मतलब होठों से अपना बोलते हो, केवल बोलना ही है, कोई ढंग का जो है चीज ना वो केवल बोलना ही हो, तो आपका पे लिप सर्विस होता है, दिखावटी आदर जो करते हैं। ठीक है, कुछ लोग आपको ऊपर से मुंह पे बनाए रखते हैं ना कि नहीं नहीं भैया हम आपको बहुत मानते हैं, आपके बिना हम रह नहीं सकते हैं, आप हमारा जानू हो, बाबू हो, सोना हो, एक कुछ।
ले, इसे बोलते इसी को बोलते हैं पे लिप सर्विस बोलते हैं। वो केवल ऊपरी ढंग से दिखावटी होता है और जबकि रियल में अगर जरूरत पड़ जाएगी ना तो ऐसे लोग काम नहीं देते हैं। तो भैया ये होता है पे लिप सर्विस होता है। एग्जाम्पल दे, देखना, today friends generally pay lip service. आज जो है जो दोस्त होते हैं वो साधारणतः पे लिप सर्विस करते हैं, मीन्स दिखावटी आदर केवल दिखाते हैं, जब जरूरत पड़ जाएगी दोस्त काम नहीं देंगे। तो वही है टुडे फ्रेंड्स जनरली, आजकल के दोस्त साधारणतः पे लिप सर्विस मीन्स दिखावटी आदर दिखाते हैं, यही होता है पे लिप सर्विस होता है। तो प्यारे बच्चे ये हो गया। आगे बढ़ते हैं pros and cons. Pros and cons आप बहुत पहले से जानते होंगे। प्रोस एंड कॉन्स मीन्स होता है arguments for and against, means आगा पीछा मीन्स दोनों पहलू, दोनों पहलू आपका हो जाएगा प्रोस एंड कॉन्स। दोनों पहलू मीन्स अच्छा और बुरा, अच्छा और बुरा दोनों जो है आपका जो होता है उसी को बोलते हैं प्रोस एंड कॉन्स होता है। मीन्स जो है प्रोस एंड कॉन्स आपका अच्छा या बुरा मीन्स दोनों पहलू हो जाएगा। जैसे wise man, wise persons means बुद्धिमान व्यक्ति, do not express their opinion, अपने विचारों को व्यक्त नहीं करते हैं, विदाउट एग्जामिनिंग, बिना जो है पूरा निरीक्षण किए, the pros and cons of the matter, उस मामले के दोनों पहलू को बिना निरीक्षण किए हुए मीन्स बुद्धिमान व्यक्ति कभी अपने विचारों को व्यक्त नहीं करता है। तो प्रोस एंड कॉन्स क्या हो जाएगा, आगा पीछा दोनों पहलू सही, सही अच्छा जो भी कहो सब कुछ हो जाएगा, प्रोस एंड कॉन्स हो जाएगा। तो प्यारे बच्चे ये आप जानते होंगे, ऐसी आपसे उम्मीद करते हैं। नंबर छह पे बढ़ते हैं, pour oil on troubled water. Pour oil means जो है pour oil on troubled water means होता है शांत करना। अब कैसे शांत करना इसका हो गया, pour oil means, pour means उड़ेलना, ऑयल मीन्स तेल, तेल को उड़ेल देना, ऑन ट्रबल्ड वाटर मीन्स जो परेशान पानी है, परेशान पानी में तेल को उड़ेल दोगे तो थोड़ा पानी शांत हो जाएगा, तो शांत हो जाएगा तो वही तो इसका अर्थ हो जाएगा शांत करना। Means settle disturbance with soothing words, means शांत करना मीन्स जो है सूद। अब इसका इंग्लिश वाला देखना, सेटल डिस्टर्बेंस मीन्स बाधा को व्यवस्थित कर देना, मैनेज कर लेना, विद सूदिंग वर्ड्स मीन्स अच्छे अच्छे शब्दों को कह करके, यही होता है pour oil on troubled water होता है। अब एग्जांपल देखना, we should pour oil on on troubled water when our neighbours quarrel, हमें शांत करना चाहिए जब हमारे पड़ोसी झगड़ते हैं। तो भैया जब हमारे पड़ोसी झगड़ते हैं तो हमें जाकर के वहां पर pour, pour oil on troubled waters करना चाहिए, मीन्स हमें मामले को शांत करना चाहिए। हालांकि ऐसा होता नहीं है, पड़ोसी जब झगड़ा करता है तो लगता है कि किसी और से अगर उसका झगड़ा हो रहा है तो लगता है कि कुछ देर झगड़ा और होने दो, क्योंकि पड़ोसी किसी का होता ढंग का नहीं है, एक दूसरे की बुराई करता है पड़ोसी, ठीक है। तो ये जबकि सही सही नियम का है कि हमें जाकर के शांत कराना चाहिए, तो वो आपका हो जाता है pour oil on troubled water हो जाता है, शांत करना हो जाएगा।
आगे चलते हैं 207 पे चलते हैं, point blank. Point blank means होता है क्लियरली, साफ साफ। कोई बात आप जब साफ साफ कर देते हैं उसे बोलते हैं पॉइंट ब्लैंक। तो प्यारे बच्चे ये भी आपको रटने पड़ेंगे, कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। Point blank, point blank means आपको क्लियरली मीन्स साफ साफ। आप दो तीन बार पढ़ोगे इसे आपका तैयार हो जाएगा। पॉइंट ब्लैंक मीन्स साफ साफ, क्लियरली। जैसे your son refused point blank to help me, आपके पुत्र ने सीधे सीधे मुझे मना कर दिया। हेल्प मी मीन्स मदद करने के लिए, आपके पुत्र ने सीधे सीधे मुझे मदद करने के लिए मना कर दिया। पॉइंट ब्लैंक कह दिया, पॉइंट ब्लैंक ढंग से मना कर दिया। Means your son refused point blank means साफ साफ मना कर दिया। टू हेल्प मी मीन्स मेरी मदद करने के लिए। तो प्यारे बच्चे आपका पॉइंट ब्लैंक क्या हो गया, क्लियरली हो गया, साफ साफ हो गया। आगे बढ़ते हैं, आगे आपका है petticoat, petticoat government. Petticoat government means होता है स्त्रियों का शासन। स्त्रियों के शासन को क्या बोलते हैं, पेटीकोट गवर्नमेंट बोलते हैं। अब इस बात को समझने की कोशिश करना, पेटीकोट, पेटीकोट गवर्नमेंट कैसे हुआ। पेटीकोट क्या होता है, स्त्रियों का जो साया होता है, मीन्स जो औरतों का जो साया होता है उसी को पेटीकोट बोलते हैं। अब साया का सरकार बन जाना मतलब समझ जाओ स्त्रियों का शासन है, वहां पर समझोगे ये ना स्त्रियों का शासन है, तो पेटीकोट गवर्नमेंट मीन्स हो जाएगा स्त्रियों का शासन, मीन्स फीमेल रूल हो जाएगा। जैसे हमने लिखे हुए हैं Sri Lanka is under petticoat government. Sri Lanka किसके अधीन है, पेटीकोट गवर्नमेंट के अधीन है, मीन्स स्त्रियों के शासन के अधीन है। मतलब श्रीलंका में हो ही सकता हो कि प्रधानमंत्री और वहां के मुख्यमंत्री और वहां के राष्ट्रपति कुल स्त्री हो, ठीक है, इसलिए बोल देते हैं उसे पेटीकोट गवर्नमेंट बोले हुए हैं। आगे चलते हैं नंबर नाइन पे बढ़ते हैं आज की क्लास का। Put an end to. Put an end to means होता है समाप्त करना, टू स्टॉप। अब एंड टू मीन्स समाप्त करना, तो वही हो गया आपका टू स्टॉप मीन्स समाप्त करना। Put an end to means हो जाएगा समाप्त करना, टू स्टॉप। जैसे ही हैज एश्योर्ड मी, वह मुझे निश्चित किया, me to put an end means समाप्त करेगा, to all my troubles means मेरी सभी परेशानियों को। उसने मुझे भरोसा दिया कि वह मेरी सभी परेशानियों को क्या करेगा, समाप्त करेगा। तो put an end to means हो जाएगा समाप्त करना हो जाता है। ये आपका नंबर नाइन हो गया। नंबर टेन है आपका putting two and two together means तथ्यों के आधार पर निष्कर्ष निकालना, means drawing conclusion from given data. जो भी गिवन डेटा, डेटा है उसी के आधार पर निष्कर्ष निकालना। अब इसका जो है कॉन्सेप्ट समझो, पुटिंग टू मीन्स दो एंड टू मीन्स दो को टुगेदर मीन्स साथ साथ रखना, दो दो को साथ में रखना। तो आपने क्या करे, दो दो के साथ में रख करके तथ्यों के आधार पर निष्कर्ष निकालने की कुछ कोशिश कर रहे हो ना, तो यही तो हो जाता है तथ्यों के आधार पर निष्कर्ष निकालना। तथ्यों के आधार पर निष्कर्ष निकालना ही आपका putting two and two together है। ये आपका हो गया। एग्जाम्पल समझना, by putting two and two together means जो है तथ्यों के आधार पर निष्कर्ष निकाल करके I can say मैं कह सकता हूं that he is a wicked man, कि वह एक दुष्ट आदमी है।
तथ्यों के आधार पर निष्कर्ष निकाल करके मैं कह सकता हूं कि वह क्या है, एक दुष्ट आदमी है। तो putting two and two together means हो जाएगा तथ्यों के आधार पर निष्कर्ष निकालना, ये हो गया। नंबर 11 पर बढ़ते हैं। नंबर 11 है pocket an insult. Pocket an insult means होता है अपमान सहन करना। तो अब भैया इसका कॉन्सेप्ट समझना कैसे हो गया, अपमान सहन करना। पॉकेट एंड इंसल्ट मतलब बेइज्जतियां अपने जेब में रखे रहना। इंसल्ट मीन्स होता है बेइज्जती, बेइज्जती को अपने जेब में रखे रहना मीन्स अपमान सहन कर सको ना, वही तो हो जाएगा मीन्स अपमान सहन करना। अगर अपनी बेइज्जती को अपने जेब में रखे हुए हो तो मीन्स आपको उससे फर्क नहीं पड़ेगा, तो मीन्स अपमान सहन कर सको तो सकोगे। मीन्स वही है to bear an insult without opposition, बिना विरोध के ही अपनी इंसल्ट को सुन सकना, ये होता है पॉकेट एंड इंसल्ट होता है। अब जैसे हमने लिखे हुए हैं few can pocket an insult before friends, कुछ लोग अपमान सहन नहीं करते हैं जो है बिफोर, uh, फ्रेंड्स मीन्स दोस्तों के सामने। तो few can pocket an insult means can pocket अपमान सहन कर सकते हैं, अच्छा कहना है ना, सहन कर सकते हैं, कुछ अपमान सहन कर सकते हैं बिफोर फ्रेंड्स मीन्स अपने दोस्तों के सामने कुछ लोग क्या कर लेते हैं, अपमान सहन कर सकते हैं। तो आपका ये होता है पॉकेट एंड इंसल्ट मीन्स अपमान सहन करना। आगे बढ़ते हैं, नंबर 12 पे बढ़ते हैं, play the truant. Play the truant, play the truant means क्या होता है, इस चीज को समझने की कोशिश करना। प्ले दी ट्रूएंट मीन्स होता है बिना आज्ञा के स्कूल से भाग जाना, बिना आज्ञा के स्कूल से भाग जाना आपका होता है प्ले दी ट्रूएंट होता है। अब ट्रूएंट मीन्स होता है, इसका कॉन्सेप्ट समझो, कॉन्सेप्ट समझो, ट्रूएंट मीन्स होता है बिना अनुमति के अनुप-, अनुपस्थिति हो जाना, उसी को ट्रूएंट बोलते हैं। आप play the truant means school से बिना आज्ञा के अनुमति लिए आप भाग जा रहे हो तो वही आपका हो जाएगा प्ले दी ट्रूएंट हो जाएगा। Means run away from school without leave means बिना छुट्टी लिए ही आप भाग जा रहे हो। अब जैसे हमने एग्जांपल लिखे हुए हैं, नाटी स्टूडेंट्स में शरारती बच्चे who play the truant, uh, often fail, जो स्कूल से बिना आज्ञा लिए भाग जाते हैं वे प्रायः क्या होते हैं, फेल होते हैं, असफल होते हैं। तो प्ले द ट्रूएंट मीन्स बिना आज्ञा के स्कूल से भाग जाने वाले बच्चे क्या होते हैं, प्रायः असफल होते हैं। ये आपका प्ले दी ट्रूएंट हो गया। आगे बढ़ते हैं, आगे नंबर 13 है, 13 है play a second fiddle to. Play a second fiddle to means होता है अधीन रह करके काम में भाग लेना। अब सेकंड फिडल है, सेकंड फिडल मीन्स आप जाहिर सी बात है कि आपने किसी के अधीन रही हुई है, सेकंड आपका सेकंड स्थान है तो आपने किसी के अधीन रही हुई है तो आपका हो जाएगा to take subordinate position means अधीन रह करके काम में भाग लेना। जैसे ही always play the second fiddle, वह हमेशा किसी के अधी-, अ, अधीन रह करके भाग लिया हुआ है, his boss मीन्स अपने बॉस के, वह हमेशा अपने बॉस के अधीन रह करके भाग लिया हुआ है। तो play a second fiddle to means किसी के अधीन रहने, किसी के अधीन रहने, सेकंड फिडल मीन्स किसी के अधीन रहने को सेकंड फिडल कहा गया। Play a second fiddle to means अधीन रह करके काम में भाग लेना आपका ये हो गया। आगे बढ़ते हैं, 14 बढ़ते हैं, 14 है play ducks and drakes. Ducks means होता है बतख एंड ड्रेक्स मीन्स होता है नर बतख। बतख और नर बतख का खेल खेलना मीन्स धन बर्बाद करना। बतख और नर बतख का खेल खेलोगे तो भैया धन बर्बाद करोगे ना। बतख और नर बतख हो सकता है लड़वा रहे हो तो बताओ दोनों के लड़वाओगे तो धन ही बर्बाद कर रहे हो ना, उसमें और कुछ नहीं करोगे ना, तो आपका हो जाएगा टू वेस्ट मनी मीन्स धन बर्बाद करना।
तो प्यार बच्चे play ducks and drakes means हो जाएगा धन बर्बाद करना, टू वेस्ट मनी हो जाएगा। अब जैसे Prem is playing ducks and drakes with his inherited wealth, Prem को जो विरासत में धन संपत्ति मिली हुई है वह उसको क्या कर रहा है, बर्बाद कर रहा है। तो प्रेम को जो धन संपत्ति विरासत मिली हुई है वह उसे क्या कर रहा है, बर्बाद कर रहा है। प्ले डक्स एंड ड्रेक्स कर रहा है मीन्स उसे बर्बाद कर रहा है। तो प्यारे बच्चे प्ले डक्स एंड ड्रेक्स हो जाएगा टू वेस्ट मनी मीन्स धन को बर्बाद करना आपका हो जाता है, play drakes ducks and drakes हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, 15 बढ़ते हैं, 15 है pay back in one's own coin. Pay back means होता है pay back in one's own coin, अब मीन्स होता है गाली का जवाब गाली से, मीन्स ठीक वैसा व्यवहार करना जैसा पाना, जैसा व्यवहार मेरे साथ हुआ है वैसा व्यवहार करना। जैसे इसमें अब इसका कॉन्सेप्ट निकालो कैसे हुआ, मीन्स जिसे टिट फॉर टैट कहते हैं। Pay back in one's own coin means pay back means चुकता कर दो, in one's own coin means जैसा उसने सिक्का दिया वैसा सिक्का तुम चुकता कर दो, मीन्स क्या हो जाएगा, ठीक वैसा व्यवहार कर दो जैसा उसने तुम्हारे साथ व्यवहार किया हुआ है। अगर वो तुमको दो ठो थपड़िया है तो तुम चार ठो थपड़िया दो, यही तो हो गया टिट फॉर टैट, यही तो होता है, यही हो गया pay back in one's own coin हो जाता है। जैसे एग्जांपल लिखे हुए हैं, ही स्लैप्ड मी, उसने मुझे थप्पड़ मारा, and I paid him back in his own coin, मैंने भी उसी तरह व्यवहार किया, अर्थात मैंने भी उसे थप्पड़ जड़ दिया, मैंने उसी तरह व्यवहार किया मीन्स मैंने भी उस, उसे क्या कर दिया, थप्पड़ जड़ दिया। तो ये आपका हो जाता है pay back in one's own coin हो जाता है। आगे चलते हैं 16 पे बढ़ते हैं, पॉमी डेज। पॉमी डेज मीन्स होता है आपका खुशहाली के दिन। अब पॉमी मीन्स क्या होता है, पॉमी मीन्स होता है बहुत फलता फूलता, मीन्स बहुत फलते फूलते को पॉमी बोलते हैं। पॉमी डेज हो जाएगा फिर अत्यधिक फलता फूलता दिन मीन्स आपको खुशहाली के दिन हो जाएँगे। तो पॉमी डेज मीन्स हो जाएगा खुशहाली के दिन, means days of prosperity and happiness, prosperity समृद्धि और खुशी के दिन को पॉमी डेज बोलते हैं। जैसे हमने लिखे हुए after the death of his father, उसकी पिता की मृत्यु के बाद his palmy days came to an end, means उसके जो खुशहाली के दिन थे वही चले गए, मीन्स पिता की मृत्यु के बाद उसके खुशहाली के दिन क्या हो गए, चले गए। तो पॉमी डेज उसके चले गए, मीन्स खुशहाली के दिन क्या हो गए, चले गए। तो भैया पॉमी डेज क्या हो जाएगा, खुशहाली के दिन हो जाएँगे। आगे बढ़ते हैं 17 पे बढ़ते हैं, pay heed to. Pay heed to means होता है ध्यान देना, to give attention to. Pay heed to means होता है ध्यान देना, टू गिव अटेंशन टू। अब जैसे हमने लिखे हुए वी शुड पे हीड, हमें ध्यान देना चाहिए to the advice of our well wishers, हमारे जो वेल विशर होते हैं, जो हमारे लिए अच्छा प्रार्थना करते हैं, उनकी सलाहों पर हमें क्या करना चाहिए, ध्यान देना चाहिए। Pay heed to, heed, heed means वैसे भी होता, होता है ध्यान देना, तो पे हीड टू मीन्स ध्यान देना, मीन्स ध्यान देना चाहिए। और उसके बाद हमने एग्जाम्पल भी बता दिए, पे हीड टू मीन्स हो जाएगा to give attention to means ध्यान देना। ये नंबर 17 हो गया। नंबर 18 पे बढ़ते हैं, पास्ट मास्टर। अब ये मास्टर मीन्स होता है दक्ष होना, मीन्स किसी चीज में आप दक्ष हो रहे हो तो उसी को बोलते हैं मास्टर होना। जैसे कहते हैं ना कोई इंग्लिश का मास्टर है तो मतलब इंग्लिश का मास्टर नहीं, इंग्लिश का जो है वो दक्ष है, इंग्लिश के बारे में दक्ष है, उसको अच्छी नॉलेज है, तो मास्टर वही होता है आपका जो दक्ष होता है किसी भी चीज में। तो ये पास्ट मास्टर मतलब पहले से मास्टर है, मतलब भूतकाल से मास्टर है भाई, दक्ष है तो और दक्ष हो जाएगा, मतलब पूरी तरह से एक्सपर्ट जो होते हैं उन्हें बोलते हैं पास्ट मास्टर बोलते हैं। अब जैसे एग्जाम्पल हो गया, she is a past master in music, वह म्यूजिक में क्या है, पास्ट मास्टर है, मीन्स पूरी तरह से दक्ष है, प्रवीण है, तेज है, तो उसे बोल देते हैं पास्ट मास्टर बोल देते हैं। तो भैया ये हो गया आपका पास्ट मास्टर हो गया, मीन्स दक्ष होना, एक्सपर्ट होना आपका पास्ट मास्टर हो गया। आगे बढ़ते हैं, नंबर 19 पे बढ़ते हैं। आज की क्लास का उन्नीसवां है पेल मेल। पेल मेल मीन्स होता है कंफ्यूजन में, मीन्स घबराहट में, घबराहट में या कंफ्यूजन में बोलते हैं उसे पेल मेल बोलते हैं। मीन्स आप घबरा जाओ किसी चीज से, कंफ्यूज हो जाओ तो क्या बोलेंगे, पेल मेल बोलेंगे। इसे भी आपको रटने पड़ेंगे। एग्जाम्पल जैसे हमने लिखे हुए हैं, द स्टूडेंट रैन मीन्स छात्र भागने लगे, पेल मेल मीन्स घबराहट में, at the sight of the principal means principal को देख करके, प्रिंसिपल को देख करके स्टूडेंट्स क्या हो गए, घबराहट में भागने लगे। यही आपका हो गया पेल मेल हो गया। आगे चलते हैं प्यारे बच्चे, न, अ, 20 पे चलते हैं, 20वें पे चलते हैं, root and branch. Root and branch means होता है कंप्लीटली मीन्स पूर्णतया। रूट एंड ब्रांच मीन्स होता है कंप्लीटली, कंप्लीटली मीन्स पूर्णतया। अब कैसे पूर्णतया हुआ, अब इसका कॉन्सेप्ट समझ लो। रूट मीन्स होता है जड़, ब्रांच मीन्स होता है शाखा। जड़ और शाखा, जड़ और शाखा मिलकर के पूरे पेड़ का निर्माण करेंगी ना, तो सिंपल सी बात है, कंप्लीटली इसका अर्थ हो जाएगा पूर्णतया हो गया। रूट एंड ब्रांच का क्या हो गया, कंप्लीटली पूर्णतया हो गया। अब उसके बाद एग्जाम्पल हमने लिखी हुई है, the robbers destroyed the village. जो रॉबर्स थे, जो डकैत थे, उसने, उन्होंने पूरे गांव को बर्बाद कर दिया। Of the village root and branch means पूर्ण रूपेण, पूर्ण रूपेण पूरे गांव को क्या कर दिया, डिस्ट्रॉय कर दिया, मीन्स बर्बाद कर दिया। तो रूट एंड ब्रांच आपका क्या हो गया, कंप्लीटली हो गया, मीन्स पूर्णतया हो गया। ये आपका रूट एंड ब्रांच हो गया। आगे चलते हैं, red letter day. Red letter day means होता है एन इंपॉर्टेंट डे। अब प्यारे बच्चे, इस, इस चीज में इस कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करना। रेड लेटर डे मीन्स हो गया an important day. An important day means महत्वपूर्ण दिन। अब महत्वपूर्ण दिन कैसे हुआ, रेड लेटर मीन्स लाल पत्र का दिन। लाल पत्र का दिन मीन्स महत्वपूर्ण दिन ही होगा ना। अब भैया ललका पत्रवा खुनवा का रंगवा लाल होता है ना, अब खुनवा का रंगवा लाल है तो लाल रंग का कोनो पत्र आ गया तो बताओ बहुत ही महत्वपूर्ण हो गया ना। और लाल रंग के पत्र वाला दिन हो गया तो बहुत महत्वपूर्ण दिन हो गया, मीन्स एन इंपॉर्टेंट डे हो जाएगा। जैसे हमने यहाँ लिखे हुए हैं, द 15 अगस्त 1947 मीन्स 15 अगस्त 1947 is a red letter day means महत्वपूर्ण डे, डे है, दिन है in the history of India, Bharat के इतिहास में। भारत के इतिहास में 15 अगस्त 1947 एक महत्वपूर्ण दिन है। तो महत्वपूर्ण दिन के लिए आपने रेड लेटर डे का प्रयोग किए, ये प्यारे हो गया। 22 पे बढ़ते हैं, rank and file. Rank and file means होता है कॉमन पीपल मीन्स साधारण श्रेणी के लोग। साधारण श्रेणी के लोग के लिए आप rank and, rank, rank and file का प्रयोग करते हैं।
अब जैसे हमने लिखे हुए हैं, the government should raise the standard of living the rank and file, means government को चाहिए, उठाना चाहिए क्या स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग मीन्स जीवन जीने के स्तर को, आप the rank and file means साधारण श्रेणी के लोगों का, साधारण श्रेणी के लोगों का जीवन जीने के स्तर को सरकार को उठाना चाहिए। तो रैंक एंड फाइल हो जाएगा, साधारण श्रेणी के लोग हो जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, 23 पे बढ़ते हैं, royal road. Royal road means होता है easy way, easy way means सरल रास्ता, सरल रास्ते को रॉयल बोर्ड रोड, रोड बोलते हैं। अब भैया कॉन्सेप्ट निकालो, रोड जैसे रॉयल मीन्स होता है राजसी, रोड मीन्स, अ, रास्ता, राजसी रास्ता, मतलब कॉन्सेप्ट निकाल लो कि सरल रास्ता हो गया भैया, राजसी रास्ता मीन्स सरल रास्ता हो जाएगा ना, मतलब जो बढ़िया वाला रास्ता हो उसी को तो सरल रास्ता बोलेंगे, तो राजसी उसी को बोल दिए हुए हैं, रॉयल बोल दिए हुए हैं, तो इजी वे को, सरल रास्ते को हम रॉयल रोड बोलते हैं। तो प्यारे बच्चे रॉयल रोड मीन्स हो जाएगा इजी वे हो जाएगा, सरल रास्ता हो जाएगा। आगे जैसे हमने एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, there is no royal road, यहाँ पर कोई भी सरल रास्ता नहीं है। टू लर्निंग मीन्स पढ़ाई में, पढ़ाई में कोई भी सरल रास्ता नहीं है। इट नीड्स कंटिन्यूअस स्टडी, इसके लिए आवश्यकता होती है लगातार पढ़ाई की आवश्यकता होती है, पढ़ाई में लगातार पढ़ाई अध्ययन करने की आवश्यकता होती है, इसमें कोई भी सरल रास्ता नहीं है पढ़ने का। तो प्यारे बच्चे रॉयल रोड हो गया, royal road means easy way, सरल रास्ता हो गया। आगे बढ़ते हैं, नंबर 24 बढ़ते हैं, 24 आपका है red rag to a bull. Red rag to a bull means उकसाने वाली बात, means something that provokes, something that provokes is called red rag to a bull. अब कॉन्सेप्ट समझना, red rag means, red means होता है लाल, रैग मींस होता है चढ़ाना, लाल रंग से चढ़ाना, टू अ बुल मींस एक सांड को, एक सांड को लाल रंग से अगर चढ़ा रहे हो तो मींस आप उसे उकसा रहे हो ना, तो उकसाने वाली बात हो गई, उकसाने वाली बात को red rag to a bull बोलते हैं, मींस समथिंग दैट प्रोवोक्स बोल होता है। जैसे a boy who insult a teacher, एक छात्र जो टीचर को इंसल्ट करता है, बेइज्जती करता है, इज टू मी, वह मेरे लिए a red rag to a bull means उकसाने वाली बात होती है। मीन्स एक बच्चा जो टीचर की इंसल्ट करता है वह मेरे लिए जो है एक उकसाने वाली बात होती है, अर्थात मैं इसको थपड़िया देता हूं, अगर ऐसा कोनो करता है तो मैं इसको क्या कर देता हूं, थपड़िया देता हूं, और कई और थपड़ियाता हूं। तो भैया ये हो गया red rag to a bull हो जाएगा। आगे चलते हैं नंबर 25 पे बढ़ते हैं, rolling stone. Rolling stone means होता है a person who does not stick to any career and changes frequently to other career, means एक व्यवसाय में न टिकने वाला व्यक्ति, एक व्यवसाय में न टिकने वाले व्यक्ति को क्या बोलते हैं, रोलिंग स्टोन बोलते हैं। रोलिंग मीन्स होता है, अ, जो है घूमने वाला, और स्टोन मीन्स पत्थर, घूमने वाला पत्थर मीन्स एक जगह न टिकने वाला, मीन्स एक व्यवसाय में न टिकने वाला व्यक्ति ही आपका रोलिंग स्टोन होता है।
जैसे हमने लिखे हुए हैं, Mohan is a rolling stone, Mohan एक, एक व्यवसाय में न टिकने वाला व्यक्ति है। As he frequently changes his occupation, जैसा कि वह अपना व्यवसाय बार बार बदलता है। मोहन जैसा कि अपना व्यवसाय बार बार बदलता है, इससे वह एक व्यवसाय में टिकने वाला व्यक्ति नहीं है, तो रोलिंग स्टोन है वह। तो प्यारे बच्चे ये हो गया। आगे चलते हैं नंबर 26 पे बढ़ते हैं। Run away, run away means होता है भाग जाना, to flee, to flee means होता है रन अवे मीन्स भाग जाना। अब भाग जाने का संदर्भ समझना, जैसे रन अवे इसे आपको इसे भी याद करना पड़ेगा। अब जैसे क-, कौन से ब-, ब-, कहते नहीं लोग, अरे वो फलनवा के लड़का के साथ भाग गई, अरे फल, वो फलनवा के लड़किया जो है फलनवा के लड़का के साथ भाग गई मीन्स रन अवे हो गई, रन अवे हो गई मीन्स टू फ्ली मीन्स भाग जाना, भाग जाना ही आपका रन अवे होता है, ठीक है। अब जैसे the little girl run away with the necklace, मतलब छोटकी लड़कियाँ भाग गई विद द नेकलेस मतलब गहनों लेके गई, जो गहना था उसका नेकलेस था वो नेकलेसवा लेके भाग गई, ठीक है, छोटकी लड़कियाँ, तो छोटकी लड़कियाँ नेकलेसवा लेके भाग गई, तो भैया रन अवे मीन्स क्या होता है, भाग जाना। तो ये हो गया नंबर 26 हो गया आज की क्लास का। 27 है रन शार्ट, रन शार्ट मीन्स होता है कमी होना, run short, run short means होता है कमी होना, रन मीन्स जो है चलना और शार्ट मीन्स कमी, कमी होना, कमी होना आपका लैकिंग हो जाएगा, कमी होने के रन शार्ट बोलते हैं। अब जैसे एग्जांपल लिखे हुए हैं, he is running short of money, उसे धन की कमी है, इन हिज बिजनेस मीन्स उसके व्यवसाय में, उसके व्यवसाय में उसे धन की कमी है, तो रन शार्ट मीन्स हो जाएगा लैकिंग मीन्स कमी होना, कमी होने के लिए आप रन शार्ट का प्रयोग करते हैं। आगे चलते हैं प्यारे बच्चे, आगे है read between the lines, read between the lines means line के बीच में अगर पढ़ रहे हो तो मीन्स लाइन को एकदम जो है समझ के अच्छे से पढ़ रहे हो तो मीन्स गूढ़ अर्थ को समझना, गूढ़ अर्थ को समझना ही होता है read between the lines. Line means line के मध्य में भी पढ़ रहे हो तो मीन्स गूढ़ अर्थ समझने की आप कोशिश कर रहे हो, means to understand the hidden meaning, means hidden meanings जो है उसको समझने का प्रयास कर रहे हो तो रीड बिटवीन दी लाइंस होता है। जैसे only a wise man can read between the lines, केवल बुद्धिमान ही व्यक्ति गूढ़ अर्थ को क्या कर सकता है, समझ सकता है। तो रीड बिटवीन दी लाइंस कौन कर सकता है, केवल वाइज मैन से कर सकते हैं, गूढ़ अर्थ को समझ सकते हैं। तो प्यारे बच्चे रीड बिटवीन दी लाइंस क्या हो गया कि आपका गूढ़ अर्थ को समझना। आपको कॉन्सेप्ट भी बता दिए कैसे आपको तैयार करना है। रीड बिटवीन दी लाइंस, लाइनों के मध्य में पढ़ना मतलब आप कुछ गूढ़ अर्थ समझने की कोशिश कर रहे हो, तो आपका ए ट्वेंटी एट हुआ। 29 है red tape, red tape means लाल फीता। अब लाल फीता मीन्स होता है आपका, लाल फीता अर्थात होता है सरकारी दफ्तरों की अनावश्यक व विलंबकारी औपचारिकताएं, मीन्स एक्सेसिव ऑफिशियल फॉर्मेलिटीज। तो प्यारे बच्चे इसका मतलब क्या होता है, लाल फीता शाही का मतलब क्या होता है, रेड टेप मीन्स लाल फीता, लाल फीता का अर्थ क्या होता है, जैसे आप कोनो जो है सरकारी दफ्तर में गए और आपका काम तुरंत ही हो जाना चाहिए, लेकिन 25 दिन से दौड़ा रहे हैं, तो 25 दिन दौड़ा रहे हैं तो वही तो लाल फीता शाही है। सरकारी अधिकारियों का वही जो अनावश्यक जो है विलंब, विलंब करते हैं, जो औपचारिकताएं करते हैं, फॉर्मेलिटीज करते हैं, वही रेड टेप होता है। अब एग्जाम्पल देखना, Work is delayed means कार्य डिले हो गया, देर हो गया in government office, government office में on account of the red tape means लाल फीताशाही की वजह से, मीन्स सरकारी दफ्तरों की अनावश्यक व विलंबकारी औपचारिकताओं की वजह से कार्य क्या हो गया, डिले हो गया, मीन्स लेट हो गया, देर हो गया। तो भैया इसे बोलते हैं रेड टेप बोलते हैं, मीन्स लाल फीताशाही। तो भैया मीन्स सरकारी दफ्तरों की अनावश्यक व विलंबकारी औपचारिकताएं हो जाएगी, रेड टेप हो गया। थर्टी पे बढ़ते हैं, square deal. Square deal means होता है अच्छा व्यवहार, स्क्वायर डील मीन्स होता है अच्छा व्यवहार होता है। अब बात समझने की कोशिश करना, स्क्वायर डील, डील मीन्स होता है आपका, अ, कोई भी डील करते हो, लेन देन करते हो, और स्क्वायर मीन्स बराबर का लेन देन, स्क्वायर मीन्स होता है बराबर और डील मीन्स होता है लेन देन, बराबर का लेन देन मीन्स हो जाएगा अच्छा व्यवहार हो जाएगा। सिंपल सा बात, बराबर का लेन देन हुआ तो मीन्स अच्छा व्यवहार हुआ, तभी तो बराबर का लेन देन हुआ। मीन्स स्क्वायर डील कॉन्सेप्ट निकाल लिए आपने जो है, उसके आधार पे अच्छा व्यवहार इसका निकल जाएगा। स्क्वायर डील मीन्स बराबर लेन देन मीन्स अच्छा व्यवहार। A fair bargain, a fair bargain को क्या बोलते हैं, स्क्वायर डील बोलते हैं। अब आगे चलो, अब देखो इसमें भी बार्गेन दे दिया हुआ है, बार्गेन दिया हुआ है, bargain means a fair bargain means सही उचित समझौता हुआ है, तो उसी को अच्छा व्यवहार कर देते हैं। जैसे we can not hope for a square deal, हमें अच्छे व्यवहार की उम्मीद नहीं करना चाहिए, फ्रॉम अ डिसऑनेस्ट मैन, एक बेईमान आदमी से, एक बेईमान आदमी से मुझे अच्छे व्यवहार की उम्मीद नहीं करना चाहिए, तो स्क्वायर डील की उम्मीद नहीं करना चाहिए। तो भैया ये हो गया आपका फेयर बार्गेन हो गया, स्क्वायर डील हो गया। आगे बढ़ते हैं, थर्टी वन पे बढ़ते हैं, storm in a tea pot. Storm in a tea pot means हो जाता है तुच्छ बात पर झगड़ा करना, तुच्छ बात पे झगड़ा करना होता है storm in a tea pot होता है। Means quarrel for nothing means कुछ नहीं हो उसके लिए झगड़ा करना। अब भैया इसका कॉन्सेप्ट निकालो, स्टॉर्म मीन्स तूफान आ जाना, इन अ टी पॉट मीन्स एक चाय के बर्तन में तूफान अगर आ गया है तो आप तुच्छ बात को बढ़ा रहे हो ना, चाय के, चाय के बर्तन में तूफान आ जाए चाहे सुनामी आ जाए, क्या फर्क पड़ता है, चाहिए जो है आपकी खराब हो जाएगी ना, आप उसी को राई का पहाड़ बना दिए हो, तो वही होता है ना, तुच्छ बात पर झगड़ा करना आपका होता है storm in a tea pot होता है। Example, Kundan Lal mother raise a storm in a tea means Kundan, uh, Kundan Lal की माँ ने जो है तुच्छ बात पर झगड़ा कर लिया over the loss of her, uh, her son's pen means अपने बेटे की पेन के खो जाने पर उन्होंने क्या कर लिया, जो है उन्होंने झगड़ा कर लिया। तो भैया raise in storm, raise, uh, storm in a tea pot क्या हो गया, तुच्छ बात पर झगड़ा करना, ये हो गया। अब सिंपल सी बात हो गया, इसमें उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे। थर्टी टू बढ़ते हैं, split, split hairs. Split hairs है, स्प्लिट मीन्स होता है बंटवारा किया हुआ, हेयर्स मीन्स बाल, बंटवारा किया हुआ बाल मीन्स हो जाएगा बाल की खाल निकालना, अर्थात छोटी छोटी बातों पर झगड़ना। स्प्लिट हेयर्स मीन्स बालों में झग-, झगड़ा करना, बालों के लिए, हेयर्स मीन्स बाल, बालों के लिए झगड़ा करना अर्थात हो जाएगा छोटी छोटी बातों पर झगड़ना। अब बाल के लिए कौन झगड़ता है, ठीक है, तो मीन्स क्या हो जाएगा, छोटी छोटी बातों पर झगड़ना, स्प्लिट हेयर्स हो जाएगा। To To go into minute details means बाल की खाल निकालना, अर्थात छोटी छोटी बातों पर झगड़ना हो जाएगा। जैसे some people waste their time, कुछ लोग अपने समय को बर्बाद कर देते हैं इन स्प्लिटिंग हेयर्स मीन्स छोटी छोटी बातों पर झगड़ने में, छोटी छोटी बातों पर झगड़ने में कुछ लोग अपना समय क्या कर देते हैं, बर्बाद कर देते हैं। तो स्प्लिट हेयर्स, स्प्लिट हेयर्स आपका हो जाएगा, छोटी छोटी बातों पर झगड़ना हो जाएगा। आगे 33 बढ़ते हैं। 33 आपका है stand on one's own legs. Stand means खड़ा होना, on one's own leg means अपने पैरों पर खड़ा होना, अपने पैरों पर खड़ा होने को बोलते हैं stand on one's own legs बोलते हैं। Means depend on one self, अपने आप पर जो है डिपेंड होना, ये आपका होता है डिपेंड ऑन वन सेल्फ, आपका अपने पैरों पर खड़ा होना होता है। जैसे Anil will not marry, Anil तब तक शादी नहीं करेगा unless he stand his own legs, जब तक वह अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो जाता है। अनिल जब तक अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो जाता है तब तक वो बियाह शादी नहीं करेगा। तो stand on own leg, own legs means हो जाएगा अपनों पर, अपनों पैरों पर खड़ा होना, अर्थात अपनी जिम्मेदारी जब तक न समझ जाना, जिम्मेदारी समझता, समझना आपका stand on one's own legs होता है। Means depend on one self, देखो इंग्लिश का सही लिखा गया है, डिपेंड ऑन वन सेल्फ, अपने आप पे डिपेंड होना, किसी के ऊपर सहारा जब तक रहे तब तक ब्याह नहीं करना चाहिए। अभी बताओ सपोज that अगर हम ब्याह कर लिए, हम कमा उमा नहीं रहे हैं, तो बताओ मेहरारू अगर हमसे पैसा मांगेगी तो बताओ कहाँ से बाबूजी से मांग के पैसा उसको देंगे? ये बहुत ही गलत बात होगी ना। तो बाबूजी से मांग के मेहरारू को पैसा नहीं देंगे ना, बहुत गलत बात है ना। तो इसीलिए जो है सही कहा है, Anil will not marry unless, Anil, Anil तब तक ब्याह नहीं करेगा unless he stands on his own legs, जब तक वो अपने पैरों पर खड़ा ना हो जाए। तो बतिया उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। 34 है आपका stand in good stead. Stand in good stead means होता है आड़े समय पर काम आना। स्टैंड मीन्स खड़ा होना, इन गुड स्टीड मीन्स आड़े समय पर, आड़े समय पर समय, अ, खड़ा होना आपका क्या होता है, स्टैंड इन गुड स्टीड होता है। Prove useful in need means आवश्यकता में जो है सही सिद्ध होना, यही होता है स्टैंड इन गुड स्टीड हो गया। जैसे थिंग्स लर्न्ड इन चाइल्डहुड, जो चीजें बचपन में सीखी गई थी, stand in good, uh, in youth means वे नौजवान समय में आड़े समय पर काम आती है, तो stand in good stead means हो जाएगा आड़े समय पर काम आना होता है, स्टैंड इन गुड स्टीड होता है। आगे चलते हैं, अ, 35 पे बढ़ते हैं। 35 आपका है scot free. Scot free, scot free means होता है फ्री फ्रॉम पनिशमेंट, दंड से बिना दंड दिए, फ्री फ्रॉम पनिशमेंट आपका होता है स्कॉट फ्री। और स्कॉट मीन्स होता है सलामत होना, फ्री मीन्स बिल्कुल सलामत होना, तो, अ, स्कॉट फ्री मीन्स बिना दंड दिए, मीन्स फ्री फ्रॉम पनिशमेंट, बिना दंड के ही बच जाना आपका स्कॉट फ्री होता है। जैसे द थीफ वाज रिलीज्ड, चोर छूट गया, स्कॉट फ्री बिना दंड दिए, बाय the जज मीन्स जज के द्वारा, जज के द्वारा बिना दंड दिए वह जो है छूट गया। हालाँकि दंड उसका पहुँच गया होगा, जज ही के जो है पहुँच गया होगा, जज को क्या पहुँच गया होगा, दो चार, दो चार दस बीस पच्चीस हजार रुपया पहुंच गया होगा जज के पास, तो जज ने उसे क्या कर दिया, बिना दंड दिए ही छोड़ दिया चोरवा को। तो भैया ये हो गया the thief was released means चोर छूट गया, स्कॉट फ्री मीन्स बिना दंड दिए, बाय दी जज मीन्स जज के द्वारा बिना दंड दिए वह छूट गया, ये हो गया। आगे चलते हैं spick and span. Spick and span means होता है साफ सुथरा। स्पीक एंड स्पैन मीन्स होता है साफ सुथरा, इसका कोई ट्रिक नहीं है। स्पीक एंड स्पैन आप सीधे याद करोगे साफ सुथरा मीन्स नीट एंड क्लीन, जिसे बोलते हैं नीट एंड क्लीन बोलते हैं, साफ साफ, ठीक है। जैसे a restaurant that looks spick and span means एक रेस्टोरेंट जो साफ साफ दिखता है, अट्रैक्ट्स मोर कस्टमर्स, वह अत्यधिक कस्टमर को अपनी तरफ आकर्षित करता है। तो भैया रेस्टोरेंट वह अगर साफ सुथरा दिख रहा है, मीन्स साफ साफ दिख रहा है, तो अत्यधिक व्यक्ति को अपनी तरफ आकर्षित करेगा। तो यही हो गया स्पीक एंड स्पैन हो गया, मीन्स साफ साफ हो गया। ये प्यारे बच्चे नंबर 36 हो गया। 37 आपका है snake in the grass. Snake in the grass means होता है आस्तीन का सांप, means a hidden enemy. A hidden enemy को बोलते हैं आस्तीन का सांप होना, स्नेक इन दी ग्रास। अब भैया अगर सपवा जो है घसिया में है तो घसिया से पता नहीं चलेगा ना, तो कब आपको काट लेगा। आप घास में चल रहे हो तुरंत आपको काट लेगा, आपको पता नहीं चलेगा। तो भैया स्नेक इन दी ग्रास में है ना, तो भैया वही हो जाता है अ हिडन इनमी को आस्तीन का सांप बोलते हैं। मीन्स आपका हिडन इनमी मीन्स, और हिडन इनमी भी वही काम करता है, अब आपके साथ में रहता है लेकिन जो है वो आपका जो है कोई और काम बिगाड़ देता है, तो इसे बोलते हैं आस्तीन का सांप, स्नेक इन दी ग्रास बोलते हैं, ठीक है। जैसे एग्जांपल लिखे हुए हैं, those who works as spices, spies, spies means होता है जासूसी का काम करना, जो जासूसी के काम करते हैं फॉर द एनिमी मीन्स दुश्मन के लिए, are like snake in the grass, वे आस्तीन के सांप के समान होते हैं। जो दुश्मन के लिए किसका काम करते हैं, स्पाइस का काम करते हैं, मीन्स जासूस का काम करते हैं, वह जो है आस्तीन के सांप के समान होते हैं। तो स्नेक इन दी ग्रास हो जाएगा। आगे 38 है sum and substance. Sum means आपका होता है निष्कर्ष, सम मीन्स आपका जोड़ होता है लेकिन निष्कर्ष भी कर सकते हो, एंड सब्सटेंस भी आपका होता है पदार्थ या निष्कर्ष उसे भी कर सकते हो। तो किसी का निष्कर्ष निकालना आपका क्या हो जाएगा, सारांश निकालना गिस्ट हो जाएगा। तो आपका सम एंड सब्सटेंस क्या हो जाएगा, गिस्ट मीन्स सारांश हो जाएगा, सम एंड सब्सटेंस सारांश हो जाएगा। Example, you are asked to write the sum and substance of this passage, आपको इस पैसेज का सारांश लिखने के लिए कहा गया। तो यू आर आस्क्ड टू आपको कहा गया, राइट मीन्स लिखने के लिए, the sum and substance of this passage, इस पैसेज का सारांश आपको लिखने के लिए कहा गया। तो सम एंड सब्सटेंस मीन्स हो जाएगा आपका सारांश हो जाएगा। आगे चलते हैं नंबर 39 चलते हैं, स्क्रू लूज। स्क्रू लूज मीन्स हो जाएगा some mental defect. Some mental defect को क्या बोलते हैं, मानसिक कमजोरी बोलते हैं, means screw loose, screw loose कहते हैं। तो भैया कुछ लोग कहते हैं ना कि इसका स्क्रू लूज हो गया है, मीन्स ढीला ढाला हो गया है, इसका स्क्रू ढीला हो गया है, कुछ लोग कहते हैं ना। तो स्क्रू लूज मीन्स होता है सम मेंटल डिफेक्ट, मीन्स मानसिक कमजोरी। मानसिक कमजोरी को क्या बोलते हैं, स्क्रू लूज बोलते हैं। जैसे Mohan always talks nonsense, Mohan हमेशा बेवकूफी जैसा बात करता है। There is a screw loose in him, means उसका जो है थोड़ा सा मानसिक उसको कमजोरी है, उसका मानसिक कमजोरी है, इसलिए जो है वह कैसा बात करता रहता है, मीन्स बेवकूफी जैसा बात करता रहता है। तो स्क्रू लूज मीन्स हो जाएगा आपका मानसिक कमजोरी, मीन्स सम मेंटल डिफेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, 40 पे बढ़ते हैं, square meal, square, square meal, square meal means क्या होता है आपका पूर्ण भोजन। स्क्वायर मील मीन्स होता है पूर्ण भेज-, भोजन। अब स्क्वायर मीन्स होता है आपका दोहरा स्क्वायर, जैसे दो का स्क्वायर चार होता है ना, तो दो के स्क्वायर आपने चार कर दिया तो अब बढ़ा दिया ना, तो मीन्स आप मील को क्या कर दो, बढ़ा दो। अब स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर चार होता है, अब चार को मतलब दो को आपने बढ़ा दिया तो बढ़ा देना, अब मील उसके साथ जुड़-, जुड़ा हुआ है मीन्स भोजन, भोजन को आपने बढ़ा दिया तो मीन्स पूर्ण भोजन हो गया। तो पूर्ण भोजन को बोलते हैं स्क्वायर मील बोलते हैं। हमने केवल कॉन्सेप्ट आपको याद करने के बता रहे हैं, याद करने के लिए बता रहे हैं, वो उसकी सही मीनिंग नहीं है। हमने केवल कॉन्सेप्ट आपको पूर्ण भोजन याद करने के लिए ट्रिक बता रहे हैं, आप समझिएगा, ठीक है। तो one that is satisfactory because there is a plenty of good food, पूर्ण भोजन हो तो स्क्वायर मील बोलते हैं। जैसे common man do not have a square meal means common व्यक्ति को पूर्ण भोजन नहीं मिलता है due to price rise means ऊंची कीमत होने की वजह से, ऊंची कीमत की होने की वजह से साधारण लोगों को पूर्ण भोजन नहीं मिलता है। ये हो गया स्क्वायर मील हो गया। 41 पे बढ़ते हैं, salt of the earth, salt of the earth means आवश्यक तथा महत्वपूर्ण अंग। भैया पृथ्वीवा पे जो है, जो साल्ट है, नमकवा है, ये आवश्यक महत्वपूर्ण अंग ही है ना, बिना इसके मजा आएगा आपको खाने वाने में? नहीं आएगा ना। तो साल्ट ऑफ द अर्थ क्या हो जाएगा, आवश्यक तथा महत्वपूर्ण अंग हो जाएगा, साल्ट ऑफ द अर्थ हो जाएगा। एग्जाम्पल जैसे ऑनेस्ट एंड सिंसियर पर्सन, जो ईमानदार और समझदार व्यक्ति होते हैं, are the salt of the earth, वो पृथ्वी के महत्वपूर्ण तथा आवश्यक अंग होते हैं। Means salt of the earth means जो है आवश्यक तथा महत्वपूर्ण अंग हो गए, ऑनेस्ट एंड सिंसियर हो गया। तो भैया ये क्या हो गया, honest and sincere person means ईमानदार और समझदार व्यक्ति, are the salt of the earth, वे पृथ्वी के आवश्यक और महत्वपूर्ण अंग होते हैं। तो अब उम्मीद करते हैं साल्ट ऑफ द अर्थ आप समझ गए होंगे। कॉन्सेप्ट निकालो, साल्ट मीन्स नमक, ऑफ द अर्थ मीन्स पृथ्वी का नमक, अर्थात पृथ्वी का नमक आवश्यक और महत्वपूर्ण अंग है। ये आपका 41 हो गया। 42 पे बढ़ते हैं, सेफ एंड साउंड, इसे आप जानते हो सुरक्षित होना, safe and sound, safe means सुरक्षित, साउंड मीन्स वही हो गया बिना आवाज के, सेफ एंड साउंड मीन्स सुरक्षित होना, सेफ एंड साउंड मीन्स सुरक्षित होना। जैसे in the train accident, train की एक्सीडेंट में all the passengers were safe and sound means सभी यात्री क्या हैं, सुरक्षित हैं। मीन्स ट्रेन के एक्सीडेंट में सभी यात्री क्या हैं, सुरक्षित हैं। तो सेफ एंड साउंड मीन्स क्या हो जाता है, सुरक्षित होना। तो प्यार ये हो जाएगा सेफ एंड साउंड आपका सुरक्षित हो गया। आगे बढ़ते हैं, 43 बढ़ते हैं, शॉर्टकट। 43 आपका है शॉर्टकट। शॉर्टकट मीन्स होता है सरल मार्ग, शॉर्टकट मीन्स होता है सरल मार्ग। कहते नहीं शॉर्टकट अपना लो, शॉर्टकट अपना लो। अभी भी आप कह रहे हो कि सर जी शॉर्टकट कोई पढ़ा दीजिए जल्दी, जैसे दो महीने में एग्जाम की पूरी तैयारी हो जाए। शॉर्टकट मीन्स आप क्या होती है, सरल मार्ग में कोई पढ़ा दीजिए ना। तो शॉर्टकट मीन्स सरल मार्ग, means an easy way, An easy way, shortcut means an easy way means सरल मार्ग हो जाता है। जैसे there is no shortcut to success, सफलता का कोई सरल मार्ग नहीं है। तो there is no shortcut, कोई भी सरल मार्ग नहीं है, टू सक्सेस मीन्स सफलता का। तो प्यारे बच्चे अब से जब आप शॉर्टकट शब्द का सुनोगे तो उसका हिंदी अर्थ आप समझोगे, सरल मार्ग होता है, एन इजी वे होता है शॉर्टकट का मतलब। आगे चलते हैं 41, 44 पे बढ़ते हैं। स्वॉर्ड ऑफ डेमोक्लीज, डेमोक्लीज ये स्वॉर्ड बनाने वाली कंपनी है। स्वॉर्ड ऑफ डेमोक्लीज, डेमोक्लीज का जो है स्वॉर्ड मीन्स तलवार। तो भैया बहुत खतरनाक तलवार बनाती है डेमोक्लीज, ठीक है, डेमक्लीज, डेमक्लीज इसे पढ़ते हैं। डेमक्लीज जो है बहुत खतरनाक तलवार बनाती है। तो स्वॉर्ड ऑफ डेमक्लीज मीन्स लगातार रहने वाला खतरा, और डेमक्लीज से अगर स्वॉर्ड मीन्स तलवार आ गई है तो मीन्स लगातार खतरा है। तो भैया वही हो गया है, a danger that continuously threatens a person means लगातार रहने वाला खतरा स्वॉर्ड ऑफ डेमक्लीज होता है। स्वॉर्ड ऑफ डेमक्लीज क्या होता है? लगातार रहने वाला खतरा हो गया। कैसे इसका कॉन्सेप्ट से निकाले, क्योंकि स्वॉर्ड है मीन्स तलवार है, आप डेमक्लीज मीन्स डेमक्लीज की तलवार है, तो मीन्स जाहिर सी बात है लगातार खतरा बना रहेगा, उस, उसकी तलवार रहेगी। तो आपका स्वॉर्ड ऑफ डेमक्लीज मीन्स लगातार रहने वाला खतरा हो गया। जैसे the fear of war means युद्ध की, युद्ध का डर, is acting on humans mind, वह मनुष्यों के दिमाग पे काम कर रहा है, like the sword of Damocles means लगातार रहने वाले खतरे के रूप में, लगातार रहने वाले खतरे के रूप में वह मानवों पर काम कर रहा है, मीन्स किसका, युद्ध का डर। तो प्यारे बच्चों ये हो गया स्वॉर्ड ऑफ डेमोक्लीज हो गया, लगातार रहने वाला खतरा हो गया। आगे बढ़ते हैं 45 पे बढ़ते हैं। Spur of the moment, spur of the moment means होता है एट वंस मीन्स तुरंत होता है। इस पर मीन्स होता है प्रेरणा होता है। इस पर ऑफ द मोमेंट मीन्स तुरंत प्रेरणा मिलना, मोमेंट मीन्स उसी क्षण की प्रेरणा अर्थात तुरंत। तो तुरंत <coughs> तुरंत के लिए आपका क्या प्रयोग हो जाएगा, इस पर ऑफ द मोमेंट प्रयोग हो जाएगा, एट वंस तुरंत के संदर्भ में। तो थोड़ा सा जुकाम का फर्क दिख रहा है, लग रहा है कि आप 2 बजे रात से जगड़े, जगे हुए हैं तो इसका थोड़ा सा फर्क दिख रहा है जुकाम का। तो प्यारे बच्चे ये हो गया इस पर ऑफ द मोमेंट हो गया, एट वंस तुरंत हो गया। आगे एग्जाम्पल चलते हैं, जैसे हमने लिखे हुए हैं, द इंटेलिजेंट स्टूडेंट मीन्स बुद्धिमान छात्र, answer the difficult question means मुश्किलात के सवालों का जवाब देते हैं, आप द टीचर मीन्स शिक्षक के, at the spur of the moment means तुरंत। तो जो बुद्धिमान छात्र होते हैं वह टीचर के कठिन क्वेश्चनों का भी उत्तर तुरंत देते हैं। तो इस पर ऑफ द मोमेंट क्या हो जाएगा, तुरंत एट वंस हो जाएगा। मोमेंट वैसे भी, अ, क्षण होता है, क्षण मीन्स तुरंत की बात होती है। Spur of the moment means at once तुरंत। ये हो गया 45 हो गया। अब 46 आपका है summer friends. Summer friends means होता है friends of happy days, means जो प्रसन्नता के दिनों के मीन्स खुशहाली के जो दोस्त होते हैं उन्हीं बोलते हैं समर फ्रेंड्स बोलते हैं। मीन्स खुशहाली के दिनों के दोस्त, खुशहाली के दिनों के दोस्त को क्या बोलते हैं? समर फ्रेंड्स बोलते हैं, फ्रेंड्स ऑफ हैप्पी डेज। जैसे we should never depend upon summer friends, हमें कभी भी खुशहाली के मित्रों पर डिपेंड नहीं होना चाहिए, क्योंकि वे खुशहाली में साथ हैं तो किसी दिन विपत्ति जब आएगी तो वे साथ नहीं होंगे, तो इसलिए हमें कभी भी समर फ्रेंड्स पर डिपेंड नहीं होना चाहिए। तो we should never depend upon summer friends हो जाएगा। आगे चलते हैं, 47 बढ़ते हैं। 47 है आपका to blot out. To blot out means होता है to remove, to destroy, to to remove या फिर टू डिस्ट्रॉय को बोलते हैं मिटाना या नष्ट करना। ब्लॉट आउट मीन्स मिटाना या फिर नष्ट कर देना, ठीक है। ब्लॉट, ब्लॉट मीन्स वैसे होता है धब्बा होता है, तो धब्बा को मिटा देना, आउट कर देना। ब्लॉट मीन्स होता है धब्बा, धब्बा को आउट कर देना मीन्स निकाल देना, मीन्स मिटा देना या फिर नष्ट कर देना। तो टू रिमूव, टू डिस्ट्रॉय को बोलते हैं टू ब्लॉट आउट, धब्बे को बाहर निकाल देना अर्थात मिटा देना या फिर नष्ट करना। एग्जाम्पल, इट इज डिफिकल्ट, यह मुश्किल है, to blot out the custom of dowry in society by law, means नियम के द्वारा जो है इस, इस सोसाइटी से, इस समाज से क्या निकालना, इस दहेज प्रथा को नियम के द्वारा निकालना, ये क्या है, नष्ट करना बिल्कुल असंभव है, बड़ा मुश्किल है, डिफिकल्ट है, बड़ा मुश्किल है डाउरी के सिस्टम को खत्म करना, ये जो है दहेज प्रथा को खत्म करना, ठीक है। तो ए फोर्टी सेवन हो गया आपका, टू ब्लॉट आउट हो गया मीन्स मिटाना, नष्ट करना हो गया। आगे 48 बढ़ते हैं, to take advantage of, advantage of means होता है फायदा उठाना, लाभ उठाना, किसी का फायदा उठाना, लाभ उठाना, टू टेक एडवांटेज ऑफ होता है, means to get benefit from हो जाएगा, ला, लाभ उठाना। जैसे इट इज नॉट गुड, यह अच्छी बात नहीं है, to take advantage of the weakness of your friends, अपने दोस्त की कमजोरी का फायदा उठाओ, यह अच्छी बात नहीं है, क्योंकि दोस्त तो दोस्त होता है, उसकी कमजोरी है तो आप उसका ऐसा नहीं कि फायदा उठा लो, ठीक है। To take advantage of means हो जाएगा to get benefit from means लाभ उठाना, टू टेक एडवांटेज ऑफ हो जाता है। 49 पे चलते हैं, 49 आपका है to lose ground. To lose ground means होता है टू सफर लॉस मीन्स हानि सहना, हानि सहने को बोलते हैं टू लूज ग्राउंड बोलते हैं, टू सफर लॉस बोलते हैं, टू सफर लॉस को हानि सहना बोलते हैं। ये हो गया आपका टू लूज ग्राउंड हो जाएगा। आगे जैसे एग्जांपल लिखे हुए हैं, one should not lose courage, एक व्यक्ति को साहस नहीं खोना चाहिए। वन लूजेस ग्राउंड, ग्राउंड जब उसकी हानि होती है, जब हानि होती है तो उसे जो है साहस खोना नहीं चाहिए। अब भैया टू लूज ग्राउंड बात समझो, लूज ग्राउंड मीन्स जमीन को खो देना, भैया लूज मीन्स खो देना, ग्राउंड मीन्स जमीन, जमीन को खो देना आपके क्या हो जाएगा, हानि सहना हो जाएगा ना, तो इसलिए आप कॉन्सेप्ट भी निकाल लिए, टू लूज ग्राउंड का क्या हो जाएगा, हानि सहना हो जाएगा। इस तरह से आप कॉन्सेप्ट निकालोगे तो आसानी होगी आपको तैयार करने में, ठीक है। नहीं तो बहुत सारे हैं, 300 हैं पूरे, कैसे आप तैयार करोगे, तो इसलिए कॉन्सेप्ट बनाने की कोशिश किया करो।
प्यारे बच्चे आपका है time and again. Time time and again means पुनः बार बार, बार बार को टाइम एंड अगेन बोलते हैं। अगेन एंड अगेन मींस बार बार होता है और टाइम एंड अगेन वही हो गया बार बार। तो बार बार के संदर्भ संदर्भ में आप टाइम एंड अगेन शब्द का प्रयोग करते हैं, तो टाइम एंड अगेन आपका बार बार हो जाएगा। Example, the clerk was warned time and again means bar bar clerk को चेतावनी दिया गया है to perform his duty well, कि वह अपनी ड्यूटी अपनी जिम्मेदारी को सही निर्वहन करे, इसके लिए बार बार उसे क्या किया गया है, चेतावनी दिया गया है। किसको, क्लर्क को। तो भैया ए प्यारे बच्चे आपका 250 कंप्लीट हुए, अब आपका केवल 50 बचे हुए हैं। आपके Idioms और Phrases केवल 50 बचे हुए हैं। तो इसका नेक्स्ट पार्ट 6 आज शाम को 5 बजे आपको मिल जाएगा। इसका आज जो है आज शाम को 5 बजे इसका छठा पार्ट मिल जाएगा। छठा और अंतिम Idioms Phrases की आपकी क्लास आपको शाम को मिलेगी। तो इसलिए आप लोग शाम 5 बजे को आना नहीं भूलेंगे, 5 बजे आपका इसकी अंतिम क्लास मिलेगी। तो प्यारे बच्चे आज की क्लास यहीं समाप्त करेंगे। क्लास समाप्त करने से एक, एक बात पहले एक बात जरूर कहेंगे, जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे, Class-11,12 की हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर करोगे। और बार बार आपसे कहते हैं खास करके उन गरीब बच्चों तक वीडियो को पहुंचाने की कोशिश करो जो ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं, जो कोचिंग स्कूल नहीं जा पाते हैं, जिनको इसकी सख्त आवश्यकता है, जो ग्रामर की किताब तक नहीं ले सकते हैं, उन हर एक बच्चे तक आपको वीडियो को शेयर करना है। प्यारे बच्चे ये आपकी जिम्मेदारी है। आपको केवल दो चीज की जिम्मेदारी देती है, देते हैं, वीडियो को शेयर करना है, अपनी पढ़ाई आपको अच्छे से करना है, बस दो काम आपको करने हैं, ऐसी आपसे उम्मीद करते हैं। और यदि आप हमारे ब्लॉगिंग चैनल से जुड़ना चाहते हैं, जैसे नीचे SurajYadavJaunpur करके लिखा गया है उसी तरह से यूट्यूब पे सर्च करेंगे, मेरा ब्लॉगिंग चैनल मिल जाएगा, आप वहां से भी मुझसे जुड़ सकते हैं। और प्यारे बच्चे आज की क्लास एक बेहतरीन लाइन के साथ समाप्त करते हैं। आज रास्ता बना लिया है तो कल मंजिल भी मिल जाएगी, हौसलों से भरी यह कोशिश एक दिन जरूर रंग लाएगी। तो इसलिए प्यारे बच्चे अगर आपने रास्ता बना लिया है कि आपको मेहनत करना है पढ़ाई के लिए, तो वह मंजिल तक आपको जरूर लेके जाएगी। और हौसले, हौसले अगर आपने बना लिए पढ़ने के, तो यह भी हौसलों से भरी यह कोशिश एक दिन जरूर रंग लाएगी, आपको आपकी मंजिल तक जरूर पहुंचाएगी। इसलिए बार-बार आपको जो कहते हैं 15 से लेकर के 25 वर्ष वाली उम्र आप अपना बना लो, इसी में जिंदगी का कैरियर बना लो, ऐसा आपसे उम्मीद करते हैं। ठीक है, इसी में बना लिए तो बना लिए, नहीं बना पाए तो आप आगे की जिंदगी में नहीं बना पाओगे, क्योंकि गृहस्थ जीवन में फंस जाओगे। तो इसलिए अभी आपके पास समय है, मेहनत करो, काबिलियत से मेहनत करो, जीवन में सफल हो, ऐसी आपसे उम्मीदें करते हैं। इन्हीं उम्मीदों के साथ आज के सेशन की समाप्ति करते हैं। मिलते हैं शाम वाली क्लास के साथ मिलते हैं, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। लव you all प्यारे बच्चों।